जैशरी महांकाल जैशरी महांकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत स्वागर थे और आपका बहुत आबार है आप जो प्यार और सपोर्ट हमारे इस चैनल को प्रदान कर रहे हैं आपका दिल से बहुत धन्यवाद दोस्तो बाबा भुलेनात आपको हमेशा खुश रखे हमेशा आनन्द में रखे हमारी बस यही दुआ है आज इस तुडियो में बात करने वाले हैं कि हजारों वर्स पुराना रहसी में आपके सामने रखने वाला हूँ यह रहसी क्या है और यह जो है यह बिल्कुल कारगर तरीका है और यह बात शायद आपको किसी ने नहीं बताई होगी और यह बात आज में इस तुडियो में आपको बताने वाला हूँ तो यह जो रहसी है जिसके बारे में हम इस तुडियो में बात करेंगे और अब शगून जीवन में जो जो कटिनाई हैं परिशानिया हैं उन सबका आपको हल और निवारन की ओर अब जाएंगे जितना उलज रहें उतना उलजेंगे नहीं जीवन में जो भी शांती, सुकून, धन, धन, दोलत, शोहरत जो भी चाहिए आपको वो सभी मिलेगा और य वीडियो को थोड़ा सा आगे बढ़ा है, उससे पहले मैं आपसे एक चोटा सा निवेधन करना चाहता हूँ, कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है, प्लीज आप सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के साथ साथ ही कमेंट्स में आप ओम न जब अब इसको यहां से छोड़ कर वीडियो को मज जाएगा यहां से बारी किसी चीज़ों को समझेगा कि हमारे पुराने रिशी मूनी थे जो हजारों बरस तक कई सालों तक एक मंतर का जाब करते थे कोई एक मंतर को कहीं कहीं बार वो जब करते थे और उसकी सिद्धी होने पर उन्हें इश्वर दर्शन देते थे और दर्शन देने के बाद वो इस विश्व के कल्यान के लिए अपनी इच्छा प्रकट करते थे लेकिन वर्तमान कल्यू गये इसमें हमारी एक और उसत आयू सो वर्स मानी गए लेकिन इस आधुनीक दूर में हम सत्तर साली हमोसत आयू है हमारी तो इस आयू में हम एक कोई मंत्र रख लें चाहे ओम नमस्षिभाई रख लें चाहे आप शिरी घनेश रख लें या आप कोई सा भी नाम रख दें मैं तो कहता हूँ सबसे आसान है राम का नाम रख लो सीता राम और उसका जब जो है वो कंटिन्यू कर रहे हैं मतलब अपने कर्म को करते जाए अपने नोक्री पेशा कर्म जो हम दो वक्त के गुजर बसर के लिए करते हैं वो बेशक आप करते जाए उसके साथ या तो अपने मोबाइल में उस तरह का मंतर जब खुद करके रिकोर्ड करके बार बार सुने